अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ Ramzan special garam masala. तो ये मैंने किस तरीके से बनाया है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को भी हिट कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये garam masala बनाना बहुत ही ज़्यादा इजी है और आप इसे Ramzan में तैयार करके रख सकते हैं। ये आपकी हर एक डिश में काम आएगा, जैसे कि Butterchicken हो, चिकन मसाला हो या चिकन कढ़ाई हो, और मटन की भी सारी डिशेस में ये अच्छे से जाएगा। तो इसे बनाकर आप स्टोर भी कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है आधा कप ज़ीरा और पाव कप लिया है काली मिर्च, उससे भी थोड़ा कम लिया है मैंने लौंग। थोड़े से ले लूँगी मैं चार से पाँच स्टार फूल, चार से पाँच ले लूँगी बड़ी इलायची, बिल्कुल पाव कप जितना मैं लूँगी इसमें दालचीनी, और आठ से दस लूँगी हरी इलायची और एक जावित्री। और इसे हमें लो टू मीडियम गैस पर अच्छे से भून लेना है। तो अभी हम चालू कर लेते हैं गैस और इसे हम अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें से जो है अच्छे से खुशबू आने लग जाए और इसका ये अच्छे से ड्राई हो जाए। इसीलिए मसाले ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक हमारे चल जाते हैं, चाहे आप इसे फ्रिज में रखो या बाहर रखो, या आराम से एक साल तक चल जाते हैं। तो Ramzan में इस तरीके का garam masala बनाकर ज़रूर अपने पास रखिए, तो आपको बिल्कुल भी कोई डिश बनाने में झंझट नहीं होगी। और इसे हम अभी ठंडा कर कर मिक्सी में पीस लेंगे। तो ये garam masala बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए और Ramzan में बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ आने वाली है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।